फ्रेंड्स अगर इस तरीके का स्ट्रक्चर आप चार्ट में देखते हैं तो मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बता देता हूँ शेर उपर की तरफ से मुवमेंट करते हुए आ रहा है नीचे और एक चैनल में आपको डाउन ट्रेंड में दिखाई देता है तो में इसको डाउन साइड में ट्रेंड में ट्रेंड करना इतना बेनिफीशियल नहीं होता जितना कि अगर ये रेजिस्टेंस को ब्रेक आउट करके अपसाइड की तरफ मुवमेंट स्टार्ट करता है तो मेरी ओपिनियन है फ्रेंड आप इससे एग्री भी हो सकते हैं डिसेग्री भी हो सकते हैं अगर इस तरीके का चैनल फॉर्म होता है डाउन ट्रेंड में तो बेस्ट मुवमेंट अगर आपको कैप्चर करनी है तो ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करें तो वहाँ पे बाइं नीचे की तरफ मुवमेंट करते हुए आ रहा है तो जिन लोगोंने उपर वहाँ पे सेलिंग की होगी तो जब वह शेर दीरे दीरे नीचे आते जा रहा है तो वहाँ पे वह प्रॉफिट बुकिंग भी स्टार्ट कर देंगे तो उसकी नीचे की तरफ मुवमेंट कम हो जा तो वो अपनी position को cover करने के लिए उन्होंने sell side की position मनाई होई है buying करनी पड़ेगी और दूसरा यहां पर buyers भी wait कर रहे होंगे resistance के breakout का तो double potential के साथ यहां पर उपर की तरफ यह movement दिखाता है example मैं इसका बता देता हूं for example जैसे falling wedge में bullish movement का reason यही होता है इसी तरीके से downtrend में जो channel आपको दिखाई दे रहा है उसमें bullish moment के पूरे chances और ज्यादा chances उसमें bullish moment के रहते हैं friends